studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों दोस्तों I am sure कि आज सुबह से लगातार आप सोशल मीडिया से लेकर हर जगह कई सारे वीडियोस देख रहे होंगे, सुन रहे होंगे कि Dubai में काफी बड़ा फ्लड आया है, बाढ़ आई है, जिसकी वजह से पूरा का पूरा जो शहर है काफी हद तक डूब गया था। ये खबर आप देख सकते हो, Dubai sees severe flooding after getting 2 years worth of rain in 24 hour. तो एक ऐसा शहर, एक ऐसी जगह जहां पर 2 साल में जितनी बारिश होती है और वही बारिश 24 आवर्स के अंदर हो जाए तो आप समझिए क्या हालत होगी। क्योंकि देखिए, आपको समझना है कि कोई भी शहर एक इस तरह से स्ट्रक्चर किया जाता है, बनाया जाता है जहां पर उसका क्लाइमेट कंडीशन होता है। अगर Dubai में ऐसा था कि क्लाइमेटिक कंडीशन है ही नहीं कि वहां पर बारिश होगी इतनी ज्यादा, तो उस तरह से उसको बनाया नहीं गया और यही एक मेन कारण है जिसकी वजह से आपको इतना ज्यादा बाढ़ जैसे हालात देखने को मिल रहे हैं। लेकिन स्टिल हम यहां पर थोड़ा सा डिटेल में समझेंगे कि एग्जैक्टली हुआ क्या है, किस कारण की वजह से ये सारी चीजें देखने को मिल रही है, इसके पीछे का सिग्निफिकेंस क्या है। कई लोग क्लाउड सीडिंग के बारे में भी कह रहे हैं। आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा इस वीडियो में। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आप सभी को बता दूं, आप में से जो भी लोग UPSC की प्रिपरेशन करना चाहते हैं 2025 हो या फिर 2026, क्योंकि हमारा लॉन्ग टर्म बैच 2026 के लिए भी तैयारी कराता है, इन दोनों ही बैचेस में आपको प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू सब कुछ की कंप्लीट प्रिपरेशन मिलती है। बस आपको हमारे वेबसाइट ऐप पर जाना है या फिर कमेंट सेक्शन में लिंक और यूज करना है कोड ANKITLIVE। ये कोड इस्तेमाल करके किसी भी बैच में, किसी भी कोर्स में स्टडी आईक्यू के आप मैक्सिमम डिस्काउंट ले पाएंगे। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको भी आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है। देखिए, जिस तरह के दृश्य सामने आया ना, स्पेशली Dubai में एयरपोर्ट का, आप देख सकते हैं क्या हालत हो गई है। कई सारे जो प्लेन्स हैं वहां पर खड़े हुए हैं। ये फ्लाई Dubai का प्लेन है और कई सारे वीडियोस सामने आ रहे थे कि वो वहां पर चल रहा था और किस तरह से फ्लड जैसे हालात एयरपोर्ट जैसे जगह पर आपको देखने को मिलेगा। ऑल्दो मैं बता दूं कि Dubai इंटरनेशनल एयरपोर्ट को recently second busiest airport in the world ये डिक्लेयर किया गया था और इसी की वजह से क्या हुआ है कि इस तरह के हालात से निपटने के लिए एक बार के लिए जो पूरा ऑपरेशन है एयरपोर्ट पर उसको शट डाउन करना पड़ गया। कई सारे जो फ्लाइट्स हैं वो उड़ना यहां पर बंद कर दिए। जो फ्लाइट्स इनकमिंग थी, जो Dubai एयरपोर्ट पर लैंड करनी थी, उनको एक तरह से डाइवर्ट किया गया है। तो बहुत बुरी स्थिति है। फिर इसके अलावा भी मैं आपको बता दूं, Dubai के अलग-अलग इलाकों में फ्लड जैसे हालात, या आप देखोगे ध्यान से जो बस है कितना ज्यादा पानी यहां पर भर रखा है, कई सारी जो गाड़ियां हैं वो एक तरह से डूबने के कगार पर आ गई हैं। अगेन इस तरह के कई सारे पिक्चर्स और वीडियोस जो हैं वो लगातार शेयर किए जा रहे थे। कई लोगों ने ये भी बताया कि वो अपनी गाड़ी छोड़कर भाग गए, इतना ज्यादा अचानक से बारिश होने लगी कि किसी ने एक्सपेक्ट ही नहीं किया था और इसी की वजह से स्कूल्स और कई सारी चीजें जो हैं बंद कर दी गई हैं, चाहे मॉल ही क्यों ना हो। लेकिन अब क्वेश्चन यहां पर यह है कि आखिरकार इतना बारिश हुआ कितना है, मतलब कि कितनी ऐसी बारिश हो गई जिसकी वजह से ये हालात Dubai जैसे शहर में देखने को मिला है। क्योंकि जब भी हम Dubai की बात करते हैं तो infrastructure सबसे पहली चीज हमारे दिमाग में आती है, वर्ल्ड की टॉलेस्ट बिल्डिंग हमारे दिमाग में आती है। तो इस तरह की जगह पर इतनी कितनी बारिश हो गई, तो ये आप देख पाओगे यहां पर 6.26 इंच, मतलब आधे फुट से ज्यादा बारिश 12 घंटे के अंदर अंदर यूनाइटेड अरब एमिरेट्स का ये जो शहर है Dubai, वहां पर आपको देखने को मिलेगा। ये Dubai मेट्रोलॉजिकल ऑफिस ने बताया। अब आपके मन में क्वेश्चन आएगा कि फिर हर साल बारिश कितनी होती है। देखो ऑन एन एवरेज हर साल Dubai के अंदर 3.12 इंचेस रेनफॉल होती है। तो अगर आप देखिए 12 घंटे के अंदर 6.26 इंचेस रेनफॉल हुई है, मतलब दो साल जितनी बारिश 12 से 24 घंटे के अंदर अंदर हो गई। और यहां पर मैं आपको एक और चीज बता दूं कि Dubai में ज्यादातर बारिश, लगभग 92% से ज्यादा बारिश नवंबर से मार्च के महीने में होती है और अप्रैल के महीने में बारिश तो ना के बराबर होती है। जैसे कि ऑन एन एवरेज अप्रैल के महीने में सिर्फ 0.13 इंचेस ही बारिश होती है। तो ऑब्वियस सी बात है, इतनी ज्यादा जो बारिश हुई है अचानक से within a short span of time, इसकी वजह से इतना ज्यादा फ्लड जैसे हालात देखने को मिल रहे हैं। और सिर्फ Dubai की बात नहीं है, इनफैक्ट मैं आपको बता दूं यहां पर क्या है कि एक जो स्टॉर्म है ना वो आपका सर्कुलेट हो रहा था, ओमान से पास हो रहा था, और इसी की वजह से क्या हुआ है कि ओमान में भी लगभग 18 लोग मारे गए हैं इस पूरे स्टॉर्म की वजह से। और यहां पर यह पास हो रहा था यूएई की तरफ, और इसके अलावा यहां पर कतर हो गया, बहरीन हो गया, वहां पर भी कुछ इस तरह के आपको हालात देखने को मिलेंगे और काफी सारे लोग इसकी वजह से अफेक्ट हुए हैं। लेकिन अब क्वेश्चन यहां पर यह है कि आखिरकार Dubai में अचानक से इतनी बारिश क्यों हो गई। देखो Dubai like any other city की अगर हम बात करें इस पूरे रीजन में, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के अंदर टोटल 7 एमिरेट्स होते हैं, तो वहां पर क्लाइमेट आपको पता है हॉट और ड्राई क्लाइमेट होता है और रेनफॉल जो है वो बस ना के बराबर आप कहिए। और इसी की वजह से क्या है कि वहां पर infrastructure जो है उस तरह से बनाया ही नहीं गया था कभी। और जब ट्यूसडे को अचानक से इतनी बारिश हुई तो लोग भी घबरा गए कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है यहां पर। और इसी को हम कहते हैं टोरेंशियल रेनफॉल। अक्सर आप देखोगे यहां पर जब से मैं देख रहा था Dubai में ये बारिश हुई है, इसको टोरेंशियल रेनफॉल कहा जा रहा है। टोरेंशियल रेनफॉल का मतलब कि बहुत मूसलाधार बारिश। मतलब एक तो क्या होता है ना, जब आप बारिश में मजे लेना चाहते हो आपको अच्छा लगता है, धीमे धीमे थोड़ा थोड़ा होता रहता है, लेकिन कुछ बारिश ऐसी होती है कि जो आपको एकदम पत्थर जैसे चुभती हैं, तो उसी को बारिश को हम कहते हैं टोरेंशियल रेनफॉल। अचानक से बहुत ज्यादा हैवी रेनफॉल जब होता है और एटमॉस्फेयर क्या है ना कि आप समझिए Climate Change की वजह से लगातार वार्म होता जा रहा है, गर्म होता जा रहा है। और गर्म होने की वजह से क्या है, आप अगर आपने ज्योग्राफी पढ़ा होगा कि हवा जितना ज्यादा गर्म होगी उसके अंदर मॉइस्चर सोखने की क्षमता और ज्यादा हो जाती है। तो ऑब्वियस सी बात है उसमें मॉइस्चर काफी ज्यादा सोख लिया होगा उस पर्टिकुलर टाइम में। और जब वो बारिश के फॉर्म में बरसा तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पर अचानक से बहुत ज्यादा रेनफॉल देखने को मिली है। लेकिन देखिए सिर्फ यही एक कारण नहीं है, यहाँ पर Climate Change आपका डे बाय डे चीजें बदल तो रही हैं, वो तो हमें समझ में आता है, लेकिन एक्चुअली क्या हुआ है पिछले 24 घंटे के अंदर, मतलब ये जो ट्यूसडे को बारिश हुई है ना उसके जस्ट पहले अगर आप देखोगे मंडे से लेकर ट्यूसडे के बीच में 24 घंटे के अंदर Dubai में क्लाउड सीडिंग किया गया है और यह भी एक बहुत बड़ा कारण इसका बताया जा रहा है। देखिए यूनाइटेड अरब एमिरेट्स बहुत लंबे समय से क्लाउड सीडिंग करता आ रहा है। जैसे मैं आपको पहले ही बताया कि पूरा डेजर्ट एरिया है तो वहां पर बारिश ना के बराबर होती है, तो ये लोग क्लाउड सीडिंग की टेक्नोलॉजी अपनाते हैं ताकि वहां पर थोड़ी बारिश हो सके और लोगों को राहत मिल सके। और यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में अगर आप देखोगे तो 2002 से वाटर सिक्योरिटी इश्यूज की वजह से क्लाउड सीडिंग कराना पड़ रहा है। और जो मेन एम होता है वो यही है कि यहाँ पर जो ग्रोइंग पॉपुलेशन है उसको थोड़ी पानी मिल सके, इकोनॉमी को मदद हो सके, टूरिज्म को एक तरह से रिलीफ मिले, तो ये मेन मकसद होता है। और Dubai के अलावा भी अगर आप देखिए यहाँ पर बाकी भी जो रीजन है, सऊदी अरब हो गया, ओमान हो गया, उन लोगों ने भी इस टेक्नोलॉजी को अपनाया हुआ है। और भारत की जहां तक बात है, आपको याद होगा पिछले आ, साल जो है आपका ठंड के समय अचानक से काफी ज्यादा पोल्यूशन देखने को मिल रहा था दिवाली के जस्ट बाद। तो यहां पर भारत में भी आ, बोला जा रहा था कि दिल्ली में क्लाउड सीडिंग कराया जा सकता है, दिल्ली के जस्ट ऊपर, ताकि बारिश हो। लेकिन मुझे याद है कि क्लाउड सीडिंग का जो डेट रखा गया था शायद 21 या 22 नवंबर के आसपास कुछ ऐसा ही, उसके पहले ही यहां पर बारिश हो गई, जिसकी वजह से यहां पर क्लाउड सीडिंग की जरूरत नहीं पड़ी थी। ऑल्दो महाराष्ट्र वगैरह में कुछ टाइम इसको ट्राई भी किया गया है। खैर क्लाउड सीडिंग होता क्या वो भी मैं आपको बता देता हूं और इसका इंपैक्ट क्या है। और एक्चुअल में Dubai में ये जो हुआ है क्लाउड सीडिंग वो कितनी बार कराया गया था 24 घंटे के अंदर, मैं आपको बताता हूं। देखो क्लाउड सीडिंग बेसिकली एक आर्टिफिशियल मेथड होता है जहां पर रेनफॉल के चांसेस चांसेस को बढ़ाए जाते हैं, जिसके तहत क्लाउड्स में कुछ सब्सटेंस को इंसर्ट किया जाता है, डाला जाता है। वो सब्सटेंस क्या है? सिल्वर आयोडाइड, पोटेशियम आयोडाइड या फिर ड्राई आइस, वो आपका हवा में छोड़ा जाता है। क्लाउड्स में एक तरह से जो ऑलरेडी फॉर्मेशन हो रखा है थोड़ा बहुत क्लाउड्स का, वहां पर इसको रिलीज किया जाता है और ये रिलीज किया जाता है बेसिकली हेलीकॉप्टर्स और एयरप्लेन्स के माध्यम से। और इससे होता क्या है अल्टीमेटली, ये जो पार्टिकल्स होते हैं जो रिलीज किए जाते हैं, that help in the condensation of water vapour, और इसकी वजह से जो रेन ड्रॉप्स हैं, आइस क्रिस्टल्स हैं, वो आपका फॉर्म हो जाते हैं और अल्टीमेटली ये बड़ा क्लाउड बनता है और उसकी वजह से आपको रेनफॉल देखने को मिलता है। और जो क्लाउड सीडिंग है बेसिकली आपको समझना है कि स्मॉल स्लो मूविंग एयरक्राफ्ट के माध्यम से किया जाता है, क्योंकि आपको धीरे धीरे ये जो सब्सटेंस है उसको रिलीज करना है। अगर आप बहुत तेजी से ये फ्लाइट उड़ेगा तो उसको सही से ये कर नहीं पाएगा, तो बहुत धीमे गति से जो फ्लाइट्स हैं उनको ले जाया जाता है। और ज़्यादातर क्या है कि क्लाउड्स के नीचे इसको रखा जाता है, क्योंकि ऊपर इसको रखा जाएगा तो थोड़ा मुश्किल आ जाएगा, इसको इंसर्ट करने में। और इसके अलावा भी अगर आप देखोगे जो सक्सेस है क्लाउड सीडिंग का वो और भी कई फैक्टर्स पर डिपेंड करता है। जो स्पेसिफिक मेट्रोलॉजिकल कंडीशंस हैं क्या वो फेवर कर रहे हैं कि नहीं, क्योंकि आपको पहले से कुछ हद तक मॉइस्चर लेडन क्लाउड चाहिए, मतलब जो क्लाउड्स हैं उसमें आपको पहले से ही मॉइस्चर होना चाहिए। अगर उस क्लाउड में मॉइस्चर होगा ही नहीं तो क्लाउड सीडिंग का कोई मतलब नहीं है, उसे बारिश नहीं होगी। फिर इसके अलावा विंड पैटर्न्स वगैरह भी काफी अच्छे से फॉलो करने की जरूरत है। लेकिन क्वेश्चन अब यहां पर यह है कि क्या क्लाउड सीडिंग की वजह से फ्लैश फ्लड हो सकता है? देखो यहां पर जो बेनिफिट्स हैं वो तो हम सबको पता है, क्लाउड सीडिंग की वजह से यहां पर रेनफॉल वगैरह हो सकता है, लेकिन यहां पर कई सारे रिस्क भी हैं। अब होता क्या है कि यहां पर किसी पर्टिकुलर रीजन में अगर क्लाउड सीडिंग कराया गया और मान लो जैसे Dubai के केस में क्या हुआ, क्लाउड सीडिंग तो इन्होंने करा दिया लेकिन उन्होंने infrastructure अपना उस तरह से नहीं बनाया था ड्रेनेज वगैरह का, क्योंकि उन्होंने कभी सोचा ही नहीं ऐसा कि कभी इतनी ज्यादा भी बारिश Dubai के अंदर देखने को मिल सकती है। अब भारत में आप देखोगे तो भारत में तो infrastructure कुछ हद तक उस तरह से बनाया जाता है, सोचा जाता है कि हाँ, ऑल्दो वो भी एकदम हंड्रेड परसेंट नहीं है। हम सबको पता है कि अब, अब, दिल्ली में, मुंबई में, चेन्नई कितनी ज़्यादा यहाँ पर फ्लड की सिचुएशन अक्सर देखने को मिलती है। तो भले ही आप कितना भी infrastructure भारत में भी बना लो फिर भी आपको फ्लड जैसे हालात मिलेंगे, क्योंकि हर साल यहाँ पर जबरदस्त बारिश होती है। लेकिन Dubai ने ऐसा सोचा ही नहीं था, तो प्रॉब्लम यही हुआ कि क्लाउड सीडिंग आपने कर तो दिया लेकिन आप उसको मेजर तो कर नहीं पाओगे कि भाई आ, आ, बारिश हो रही है तो आपने बटन दबाया तो बारिश हो गई, आपने बटन स्विच ऑफ कर दिया तो बारिश रुक गई, ऐसा तो हो नहीं सकता। ये तो अल्टीमेटली काफी अदर चीजों पर डिपेंड करता है। तो क्लाउड सीडिंग की वजह से कई बार बहुत ज्यादा बारिश भी हो सकती है, लेकिन आपका infrastructure वैसा होना चाहिए ताकि उसकी वजह से फ्लड ना आए। फिर इसके अलावा यहां पर जो एक्सपर्ट्स हैं उन्होंने कंफर्म किया है कि पिछले 24 घंटे में यहां पर Dubai में कई बार फ्लाइट्स को उड़ाया गया था ताकि क्लाउड सीडिंग का जो पूरा मेथड है उसको सक्सेस बनाया जा सके। फिर इसके साथ साथ कई सारे क्रिटिसिज्म भी किए जाते हैं क्लाउड सीडिंग को लेकर। लेट मी टेल यू, यहां पर जो साइंटिस्ट हैं उनका कहना है कि जो केमिकल है silver iodide, it has long term effect on the ecosystem, जैसे कि ओशन का एसिडिफिकेशन हो सकता है, ओजोन लेयर डिप्लीशन हो सकता है इसकी वजह से, जो एटमॉस्फेयर में कार्बन डाइऑक्साइड है वो इंक्रीज हो सकता है, उसका लेवल इंक्रीज हो सकता है। सिल्वर एक तरह से हैवी टॉक्सिक मेटल्स माना जाता है और हमारे प्लांट्स, ह्यूमंस, एनिमल्स के लिए सही नहीं है, ठीक है, हार्मफुल है। तो इसका क्रिटिसिज्म भी होता है कि क्लाउड सीडिंग नहीं भी करना चाहिए। खैर आई होप कि आपको इस वीडियो के माध्यम से अच्छे से समझ में आ गया होगा कि एग्जैक्टली Dubai में हो क्या रहा है, चल क्या रहा है। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या आप बता सकते हो which of the following is the largest peninsula in the world? ये चार ऑप्शन है, आपको बताना है। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूं। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी बैच चाहते हैं, you can just use this code ANKITLIVE to get maximum discount. And I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।